हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani Total Gas की और बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। इसी खबर का मुझे इंतज़ार था। Adani Total Gas की बरसाना प्लांट में प्रोडक्शन शुरू, हर रोज़ 10 टन बायोगैस बनाएगी कंपनी। फुल्ली ऑपरेशनल होने पर 217 टन ऑर्गेनिक खाद भी बनाएगी। पूरी रिपोर्ट को ज़रूर देखें। और अदानी जी की मुझे यही जो है बात अच्छी लगती है कि दुनिया चाहे कुछ भी कहे, कोई भी पप्पू टप्पू कुछ भी कहे, लेकिन ये सिर्फ अपने काम के ऊपर जो है फोकस रखते हैं और यहाँ पर काफ़ी बढ़िया बात है। और देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि ये इससे जो है इसके बिज़नेस को काफ़ी जो है फ़ायदा हो सकता है और बिज़नेस के अंदर ग्रोथ देखने को मिल सकती है। तो शेयर के ऊपर भी इसका इफेक्ट पड़ सकता है, भले ही शुरुआत में या फिर शॉर्ट टर्म में उसका इस, इतना इफेक्ट ना पड़े, लेकिन थोड़ा सा समय और दे तो इसको और भी अच्छा मतलब कि वो हो सकता है। और जो भी लोग ऊपर में फंसे हुए हैं उनका भी प्राइस आ सकता है, थोड़ा सा टाइम लग सकता है उसके अंदर, क्योंकि कुछ लेवल्स को अगर पार कर दे तो और भी अच्छा रह सकता है। सबसे पहले तो ये हमारे नए व्यूअर्स के लिए है कि जो लोग नए हैं इस चैनल के ऊपर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। डेली हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं। ये पिछले दिनों के चार शॉर्ट्स हैं। इसके अंदर ये आर वी एन एल और शिल्पा मेडिकेयर, इन दोनों में आज अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। आर वी एन एल जो कि ये तीन चार परसेंट भागा, हालांकि ये गैप अप ओपन हुआ था, लेकिन शिल्पा मेडिकेयर ये कल ही ये स्टॉक हमने शेयर किया था, आज इसके अंदर चार पाँच परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। और देखिए, कुछ शेयर्स के अंदर जो है तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है और कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या ना ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन आप हमारे दूसरे वीडियोस को देख सकते हैं, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, अगर आपको अच्छा लगे तो शेयर भी ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप के ज़रिए या फिर कोई भी आपके पास सोशल मीडिया नेटवर्क हो। चलिए आगे देखते हैं, पूरी खबर रिपोर्ट को ज़रूर देखें। और ज़्यादातर जो है हम हिंदी भाषा का प्रयोग करते हैं ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए। जल्दी का काम शैतान का होता है, हम आराम से वीडियो बनाते हैं। यहाँ पर जो है बताया जा रहा है कि adani group की company Adani Total Gas limited ने उत्तर प्रदेश के बरसाना स्थित प्लांट में प्रोडक्शन शुरू कर दिया है। <clears throat> यहाँ रोज़ाना 225 टन एग्रीकल्चर वेस्ट की प्रोसेसिंग होगी। इससे 10 टन बायोगैस का प्रोडक्शन होगा। ये प्रोजेक्ट टोटल 200 करोड़ रुपए का है, जिसे तीन फेज में पूरा किया जाना है। और adani group की एक और चीज़ मुझे अच्छी लगती है कि इनके जितने भी बिजनेस है ज़्यादातर जो है ये देश के जो है विकास में काफ़ी जो है महत्वपूर्ण मतलब कि एक काफ़ी महत्वपूर्ण है देश के विकास के लिए। सभी बिजनेस इसके ऐसे ही है। आप मेरी बात से एग्री करते हैं या नहीं, नीचे कमेंट ज़रूर करें, चाहे वो ग्रीन एनर्जी हो या फिर ये हो। आगे देखते हैं कि पूरी तरह से ऑपरेशनल हो जाने के बाद 600 टन ऑर्गेनिक वेस्ट प्रोसेस करके 42 टी पी डी यानी 42 टन प्रतिदिन कंप्रेस्ड बायोगैस और 217 टन ऑर्गेनिक खाद का प्रोडक्शन होगा। कंपनी का दावा है कि यह भारत की सबसे बड़ी एग्री वेस्ट पर आधारित बायो सीएनजी प्लांट होगी। ये भी कहीं ना कहीं एक ग्रीन एनर्जी का ही हिस्सा है ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि ये आप जो इसको आप देख सकते हैं। फॉसिल फ्यूल्स पर निर्भरता कम होगी, जैसे कि हमने बात की। ये भी, इसको भी आप एक ग्रीन एनर्जी के तौर पर ही ले सकते हैं कि ये Adani total energies biomass limited की पहली प्रोडक्शन फैसिलिटी है। अभी तो ये पहली है जो एडवांस एनारोबिक डाइजेशन टेक्नोलॉजीज़ की मदद से ऑर्गे ऑर्गेनिक्स मटेरियल को रिन्यूएबल बायोगैस में बदल देती है, जिससे ग्रीन हाउस गैस का एमिशन और फॉसिल फ्यूल्स का पर निर्भरता जो है उसके अंदर काफ़ी कमी आती है। और जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि ये I think जो है प्रोजेक्ट काफ़ी पहले ही जो है शुरू होना था, लेकिन वो जब उसके बाद पहले वो हिडनबर्ग की न्यूज़ आ गई, खबरें आ गई, उसके बाद शायद ये काम जो है अटक गया था। क्योंकि इनके प्रमोटर अगर देखें तो जो टोटल एनर्जीज है अदानी अदानी और टोटल एनर्जीज की, तो उन्होंने कुछ मतलब कि तब जो तो बीच में जो है तब वो ऐसी न्यूज़ आई थी कि उसने कुछ फंडिंग जो है वो रोक दी थी, लेकिन अब वो जो मामला है काफ़ी कुछ जो है सेटलमेंट हो गया है और इसी वजह से जो है अब इसने ये प्रोडक्शन भी शुरू कर दिया। साथ साथ अगर आपने हमारी वो इस वीडियो से पहले की वीडियो नहीं देखी तो वो ज़रूर देखें। पिछले हफ्ते कई इन्होंने जो है अपने कंपनियों के ऊपर एक बिज़नेस को बढ़ाने के लिए नए फैसले लिए हैं और ये एक ही हफ्ते के अंदर इतने को जो है ये इस बार ही हुआ है, तो हो सकता है कि आने वाले समय में कुछ और न्यूज़ अच्छी आ सकती है। मतलब इनका कॉन्फिडेंस जो है अभी वो काफ़ी बड़ा है। प्रणव अदानी बोले कि ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करने की हमारी प्रतिबद्धता का परिणाम। तो अदानी गैस के ऑपरेशन शुरू होने पर एग्रो ऑयल एंड गैस के मैनेजिंग डायरेक्टर प्रणव अदानी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में अदानी गैस के नए प्रोजेक्ट से प्रोडक्शन शुरू होने की घोषणा करते हुए गर्व महसूस हो रहा है। एक state of art biogas plant जो ऑर्गेनिक मैटर्स को रिन्यूएबल नेचुरल गैस में कन्वर्ट करता है, साथ ही ऑर्गेनिक खाद भी बनाता है। ये ग्रीन हाउस गैस एमिशन को कम करने की हमारी प्रतिबद्धता का प्रमाण है। और कॉपर का भी प्रोडक्शन शुरू कर रही कंपनी, तो इसके बारे में भी हमने जो है डिटेल में वीडियो बनाई है। तो ये जो कॉपर है उसकी भी देश के अंदर जो है काफ़ी डिमांड है और ये दूसरी कंपनी की बात है, Adani total gas की नहीं, लेकिन ये भी एक जानकारी इसके अंदर है। कॉपर का भी जो है वो हमें ज़्यादातर विदेश से आयात करना पड़ रहा था और ये जो है अब वो कम करना पड़ेगा। इससे जो अब घर में ही मतलब हमारे देश के अंदर ही ये कॉपर का जो है प्लांट शुरू हुआ है, तो उससे विदेशी हुंडियामण जिसे कहते हैं वो पैसे जो है वो बचेंगे जो विदेश में जा रहे थे। तो ये भी कहीं ना कहीं अच्छी बात है यहाँ पर। अब यहाँ पर तीसरी तिमाही में रेवेन्यू पाँच परसेंट के आसपास बढ़ी और ये इसके तीसरी तिमाही के नतीजे यहाँ पर बताए गए हैं।
चाहे तो आप इसको पढ़ सकते हैं। और ईबीटा अर्निंग बिफोर टैक्स, और इसको भी आप देख सकते हैं कि 26% बढ़ा था, 300 करोड़ रुपए रहा पिछले तिमाही में। अब आने वाले समय में इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी जो है जल्द आ सकते हैं या फिर उसकी तारीख आ सकती है, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा, उसके ऊपर भी हमारी नज़र रहेगी। और आने वाले समय में इसमें इस तिमाही नहीं लेकिन इसके बाद की तिमाही में इसके रिजल्ट और भी अच्छे आने की संभावना हो सकती है, क्योंकि अब ये सब बिजनेस जो है नए इसने शुरू किए हैं, उसका इफेक्ट अब देखने को मिल सकता है। और साथ साथ अब इसने ईवी चार्जिंग स्टेशन इसके अंदर भी कई लोगों से हाथ मिलाया है, तो वो भी इसके कंपनी के लिए अच्छा रह सकता है। तो मतलब कि ये जैसे जैसे लोगों की कस्टमर की डिमांड होती है उस तरीके से वो अपने आप को भी डालने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो भी काफ़ी बढ़िया बात यहाँ पर लग रही है। और ये इसके शेयरों का हाल यहाँ पर आप देखें तो हज़ार रुपये का टच किया आज के दिन, अभी नौ सौ छियासठ के आसपास का प्राइस है, अभी साढ़े ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हो रहा है, सवा चार चार परसेंट के आसपास की इसके अंदर तेज़ी देखने को मिल रही है। शाम को इसके ऊपर डिटेल में चर्चा करेंगे। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है दोस्तों तो भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना हमारे चैनल को। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, तो शाम को भी वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, कहाँ पर ब्रेकआउट हो सकता है, कहाँ पर सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हो सकते हैं, वो हम डेली देखते हैं। और कई लोगों को देखा इसके अंदर शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं और लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स भी। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। हमारे दूसरे वीडियोस को भी ज़रूर देखा करें और इस वीडियो से पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो वो आप ज़रूर देखें, क्योंकि काफ़ी कुछ उसके अंदर जो है एक रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। तब तक के लिए अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयरिंग सब्सक्राइब जरूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.